बीजापुर में नक्सलियों ने की फॉरेस्ट रेंजर की हत्या, ग्रामीणों को मजदूरी का भुगतान करने आया था अफसर, धारदार हथियार से उतारा मौत के घाट। कांग्रेस में मचे घमासान के बीच पार्टी में फेरबदल, पूनिया दोबारा बनाए गए छत्तीसगढ़ के प्रभारी, साहू वोरा सी डब्ल्यू सी में नहीं। तेरह सितंबर को सी एम भूपेश बघेल का लोकवाणी कार्यक्रम समावेशी विकास आपकी आस विषय पर करेंगे चर्चा, आकाशवाणी के सभी केंद्रों पर होगा प्रसारण। महासमुंद में जमीनी विवाद को लेकर एक परिवार में खूनी संघर्ष, तीन लोगों को उतारा मौत के घाट, चार की हालत गंभीर।
आप देख रहे हैं के knews, खबरों का सारथी।
मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कोविड अस्पतालों और कोरोना केयर सेंटर्स में ऑक्सीजन सुविधा वाले बिस्तरों की संख्या बढ़ाने के साथ ही कोरोना के संदिग्ध मरीजों की जांच में तेजी लाने और जांच का दायरा बढ़ाने के भी निर्देश दिए हैं। उन्होंने कोविड अस्पतालों और आइसोलेशन सेंटर्स में ज्यादा से ज्यादा डॉक्टरों और नर्सों की मौजूदगी सुनिश्चित करने के लिए निर्देश दिए, जिससे उनकी बेहतर तरीके से देखभाल हो सके। बैठक में मुख्यमंत्री बघेल ने डॉक्टरों और नर्सिंग स्टाफ का अस्पताल के वार्डों में नियमित राउंड के साथ ही वहां भर्ती मरीजों में सतत संवाद बनाए रखने को कहा। इसके लिए उन्होंने मेडिकल कॉलेज के पोस्ट ग्रेजुएट छात्रों और नर्सिंग कॉलेजों के अंतिम वर्ष के विद्यार्थियों की सेवाएं लेने का भी सुझाव दिया। कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों को रोकना बड़ी चुनौती है, इसके लिए आगे भी युद्ध स्तर पर काम करना जरूरी है। इस बैठक में स्वास्थ्य मंत्री टी एस सिंहदेव, गृह मंत्री ताम्रध्वज साहू, कृषि मंत्री रविंद्र चौबे, मुख्यमंत्री के सलाहकार विनोद वर्मा, प्रदीप शर्मा, राजेश तिवारी और रुचिर गर्ग, मुख्य सचिव आर पी मंडल, स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव रेणु जी पिल्ले और मुख्यमंत्री के अपर मुख्य सचिव सुब्रत शाह भी मौजूद रहे। कोविड उन्नीस को लेकर सी एम भूपेश बघेल ने की समीक्षा, मंत्रियों और वरिष्ठ अधिकारियों के साथ उच्च स्तरीय बैठक। ऑक्सीजन सुविधा वाले बेड बढ़ाने के निर्देश। कोरोना मरीजों की जांच में तेजी लाने की जरूरत। सिफारिश और दबाव में आए बिना करें अस्पताल में भर्ती। सामाजिक संगठनों और स्वयंसेवी संस्थाओं का ले सहयोग। मेडिकल कॉलेज के पोस्ट ग्रेजुएट छात्रों के लिए निर्देश। नर्सिंग कॉलेजों के विद्यार्थियों की सेवाएं लेने का भी सुझाव। वेबसाइट और ऐप पर जानकारी उपलब्ध कराने को कहा।
कोविड केयर सेंटर्स का लोकेशन प्रदर्शित करने के निर्देश। कोरोना से बचाव के लिए जरूरी निर्देशों पर भी चर्चा। चौक चौराहों में काढ़े की वितरण की व्यवस्था करें। सर्वज्वरहर चूर्ण काढ़ा के सेवन को बढ़ावा देने को भी कहा। ट्रूनॉट के जरिए कोरोना जांच की संख्या बढ़ाने को कहा। अंतिम संस्कार में सामाजिक संस्थाओं से ले सुझाव। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की मासिक रेडियो वार्ता लोकवाणी की दसवीं कड़ी का प्रसारण आगामी तेरह सितंबर रविवार को होगा। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल लोकवाणी में इस बार समावेशी विकास आपकी आस विषय पर देशवासियों से बात करेंगे। लोकवाणी का प्रसारण छत्तीसगढ़ स्थित आकाशवाणी के सभी केंद्रों, एफ एम रेडियो और क्षेत्रीय समाचार चैनलों से सुबह साढ़े दस से ग्यारह बजे तक होगा। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने गौठानों में मनरेगा से वर्मी टांका बनाने तथा धान खरीदी केंद्र में चबूतरे और शेड बनाने को प्राथमिकता देने को कहा है। मुख्यमंत्री ने गुरुवार को सी एम हाउस में छत्तीसगढ़ ग्रामीण रोजगार गारंटी परिषद की बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से की। क्या कुछ कहा है, देखिए रिपोर्ट में। छत्तीसगढ़ ग्रामीण रोजगार गारंटी परिषद की बैठक, मुख्यमंत्री ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से ली बैठक। अफसरों से ली गारंटी योजना के कामों की रिपोर्ट। सात सौ छह नए ग्राम पंचायत भवन और छह सौ बहत्तर आंगनबाड़ी केंद्रों को मंजूरी। राज्य के हर धान संग्रहण केंद्र में एक एक शेड बने। छत्तीसगढ़ में चार हजार छह सौ उनचास चबूतरे बनाने की मंजूरी मिली। गौठानों में मनरेगा से वर्मी टांका बनाने को प्राथमिकता। इस साल मनरेगा से पचपन सौ गौठान बनाने को सी एम ने कहा। मनरेगा के तहत नर्सरी, कुआं और डबरी के काम को हो सर्वे। कामों से लोगों को मिलने वाले लाभ के बारे में भी सर्वे को कहा।
नहर लाइनिंग का कार्य पायलट प्रोजेक्ट के रूप में हो। किसानों को सिंचाई सुविधाओं का भरपूर लाभ मिलने की संभावना। सतही जल का उपयोग पीने के पानी के लिए किया जाए जागरूक। खेतों में डबरी और कूपे बनाए जाएंगे ताकि पानी की रिचार्जिंग हो सके। ऐसे नाले जिनका एक हिस्सा वन क्षेत्र से गुजरता है उसका डी पी आर वन विभाग करे तैयार। वन अधिकार पट्टे वालों को जमीन पर फलदार वृक्ष लगाने, बड़े वृक्षों के बीच हल्दी, अदरक, तीखुर जैसी फसलों के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। मनरेगा से भूमि विकास और जमीन को घेरने के कार्य कराए जाएंगे। कृषि विभाग से जमीन पर ट्यूबवेल खनन कराकर क्रेडा से सोलर पंप स्थापित किए जाएंगे। खबर कोरिया से है, जहां विधायक विनय जायसवाल द्वारा एस ई सी एल के जी एम के अपमान का मामला सामने आया। अशोभनीय व्यवहार के संबंध में स्थानीय पौड़ी थाने सहित कलेक्टर कोरिया और एस पी कोरिया को एस ई सी एल मुख्य महाप्रबंधक चिरमिरी घनश्याम सिंह ने शिकायत पत्र दाखिल किया और प्राथमिक दर्ज करते हुए उचित कार्रवाई की मांग की है। थाने में दिए गए शिकायत पत्र में घर की पाइपलाइन में तोड़फोड़, समर्थकों के साथ घर पर नारेबाजी का आरोप लगाया गया है।
जो विधायक द्वारा जी एम कॉम्प्लेक्स का घेराव किया गया था उस उस संबंध में है। ये एक्चुअली उनके जो जी एम बंगला है उसका पाइपलाइन काट दिया गया था और घर के बाहर नारेबाजी की गई थी उसके संबंध में।
जांजगीर चांपा जिला मुख्यालय के नहरिया बाबा मंदिर और रेलवे ट्रैक के किनारे एक महिला की खून से सनी लाश देखकर इलाके में सनसनी फैल गई। शव मिलने की सूचना मिलते ही नैला पुलिस मौके पर पहुंची और शव को पंचनामा के लिए अस्पताल भेज दिया गया। पुलिस के मुताबिक मृतका कोसमंदा गांव की रहने वाली लता कश्यप थी, जिसकी शादी पामगढ़ चंडीपारा में कन्हैया कश्यप के साथ हुई थी। शादी के कुछ समय बाद से ही पति पत्नी के बीच विवाद शुरू हो गया था और इसी विवाद के कारण पति कन्हैया लाल कश्यप ने अपनी पत्नी लता कश्यप की हत्या कर दी। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार भी कर लिया है।
ये फ़ोन से सूचना मिली थी कि नहरिया बाबा मंदिर के पास <clears throat> railway line के नीचे में एक महिला की उसके पति ने धारदार हथियार हंसिया से गला रेत कर हत्या कर दिया है। सूचना पर मौके पर पहुंचे और परिजनों के रिपोर्ट पर मौके पर ही अपराध और मार्ग कायमी कर विवेचना की जा रही है। मृतिका कोसमंदा के रहने वाली थी ललिता उर्फ लता कश्यप, जिसका विवाह चार वर्ष पूर्व पामगढ़ चंडीपारा निवासी कन्हैया कश्यप के साथ हुई थी। शादी के कुछ दिन बाद से ही इन लोगों के बीच में विवाद का मामला चल रहा था, जो चार सौ अंठानवे का प्रकरण पामगढ़ न्यायालय में चल रहा था।
कुछ दिन पहले पहुंचे बिलासपुर पहुंचे अभिनेता आफ्ताब शिवदासानी कोरोना पॉजिटिव पाए गए, जिससे पूरे शहर में सनसनी फैल गई। आफ्ताब आफ्ताब बिलासपुर पुलिस द्वारा आयोजित साइबर मितान कार्यक्रम को प्रमोट करने बिलासपुर पहुंचे थे और इस बीच वो कई आमो खास से मिले और एस पी समेत कई पुलिस आला अधिकारियों के बीच प्रेस कॉन्फ्रेंस की। फिलहाल बिलासपुर जिले के ही लगभग दो सौ से अधिक पुलिस कर्मचारी कोरोना संक्रमित हैं और अब ये एक नई अनचाही मुसीबत सामने आ गई। रायगढ़ कलेक्टर भीम सिंह ने एडवांस लाइफ सपोर्ट सुविधायुक्त एम्बुलेंस को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। यह एम्बुलेंस सेवा सीरियस मरीजों के लिए महत्वपूर्ण होगी और इसे सामान्य मरीजों को अस्पताल पहुंचाने के उपयोग में लिया जाएगा। कलेक्टर ने बताया कि राज्य शासन द्वारा स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं। चिकित्सा क्षेत्र में आधुनिक सुविधायुक्त एम्बुलेंस प्राप्त होने रायगढ़ जिले के विशेष तौर पर ग्रामीण क्षेत्रों में निवासरत लोगों को एम्बुलेंस सेवाओं का लाभ मिलेगा और बेहतर इलाज उपलब्ध हो सकेगा। इस अवसर पर मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर एस एन केशरी सहित स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी कर्मचारी उपस्थित थे।
लाइफ सपोर्ट एम्बुलेंस आई है अपने ज़िले में। ये बहुत कम ज़िलों में है, जो बड़े ज़िले हैं वहीं पर है। और ये जो लोग सीरियस लोग हैं जिनको वेंटिलेटर की ज़रूरत है रास्ते में, जैसे यहाँ से किसी को शिफ्ट करना है हमको रायपुर, वेंटिलेटर की ज़रूरत है, ऑक्सीजन की ज़रूरत है, तो वो सब सुविधाएं इसमें उपलब्ध हैं। और जो सीरियस पेशेंट्स हैं उनको रायपुर पहुँचाने के लिए ये बहुत सुविधाजनक है।
बलरामपुर जिले के विकासखंड रामचंद्रपुर अंतर्गत ग्राम विजयनगर के केवटापारा में आकाशीय बिजली गिरने के कारण एक युवक की मौत हो गई। जानकारी के लिए बता दें कि कल सुबह लगभग दस बजे मृतक शिव कुमार मिंज जंगल गया हुआ था। शाम तक घर नहीं लौटने पर परिवार वालों को शंका हुई और मोहल्लेवासियों के साथ खोजने जंगल की ओर निकल पड़ा। जंगल के रास्ते में ही एक संदिग्ध अवस्था में शव दिखाई पड़ा, जिसकी पुष्टि शिव कुमार मिंज पिता सहदेव मिंज के रूप में हुई। परिजनों ने बताया कि आकाशीय बिजली गिरने से मौत हुई है।
खबर बलौदाबाजार से है। बलौदाबाजार जिला के कसडोल नगर पंचायत की बड़ी लापरवाही के चलते किसानों को अपनी खेत बंजर होने का डर सता रहा है। दरअसल कसडोल कोट मुख्य मार्ग के नगर पंचायत के द्वारा नगर का पूरा कचरा कसडोल कोट मुख्य मार्ग में सालों से डंप किया जा रहा है, जिसके चलते कचरे की पॉलिथीन उड़कर किसानों के खेतों में पहुंच रही है, जिसके कारण किसान काफी ज्यादा परेशान हैं। इतना ही नहीं, इस मुख्य मार्ग से गुजरने वाले लोगों को कचरे के ढेर से उठने वाली बदबू के कारण आने जाने में काफी ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। कसडोल ब्लॉक मुख्यालय में अगर काम हो तो आसपास के ग्रामीण अंचल से आने वाले के लिए यही एकमात्र रास्ता है। अधिकारी ग्रामीणों की सुध लेने के बजाय ये कहते नहीं थकते कि कसडोल नगर पंचायत स्वच्छता में आगे है।
यहाँ से रोज आना जाना है मेरा, और जैसे कि आप देख रहे हैं कि पूरा कचरा यहीं पे, पूरा नगर पंचायत का कचरा यहीं पे फेंक दिया जाता है, जिसकी वजह से यहाँ बहुत सारी बदबू आती है। झिल्ली वगैरह फेंका जा रहा है, जिसकी वजह से फसल में जाती है तो किसानों को बहुत परेशानी होती है। झिल्ली की वजह से फसल उत्पादन कमी हो जाती है।
है ज़मीन में जितना भी पॉलीथीन जहाँ भी इकट्ठा होता है वो ज़मीन पूरा क्या है बंजर हो जाता है, क्योंकि वो परत रहता है और पौधे और बाकी चीज़ क्या है पानी अवशोषित नहीं कर पाते, जिससे क्या है फसल उत्पादन बहुत ही कम हो जाता है।
नगर पंचायत कसडोल में स्वच्छता के क्षेत्र में पहले से प्रगति हुई है, हमारे यहाँ सुधार हुआ है। जैसा कि स्वच्छता सर्वेक्षण दो हज़ार बीस का भी रिजल्ट आप लोगों ने देखा होगा, पूरे बलौदाबाजार जिले में हम लोगों का सेकेंड रैंक हमको मिला है और ईस्ट जोन में हमारा अट्ठाईसवां स्थान प्राप्त मिला हुआ है हमें।
धमतरी जिले के मगरलोड विकासखंड के ग्राम खड़मा में पिछले दो दिनों से हाथियों के दल ने आतंक मचा रखा है। ग्रामीणों व किसानों से मिली जानकारी के अनुसार पिछले दो दिनों से बीस से बाईस हाथी खड़मा पंचायत से तीस से पैंतीस एकड़ धान की फसल को पूरी तरीके से बर्बाद कर चुके हैं, जिसकी जानकारी ग्रामीणों द्वारा वन विभाग को दी गई, लेकिन वन विभाग के अधिकारी वहां पर आए और हाथी को भगाए बिना किसानों को दिलासा देकर चले गए।
पूरा है कर खेत भर लग करे है वहाँ कर लेने जी।
पे देखिए पूरा हाथी का पैर है और एक पूरा किसान को देखिए, इनका फसल अभी देखो यहाँ पे क्या स्थिति है, न ही पेरा के लायक है न तो धान के लायक है। तो किसान आत्महत्या नहीं करेंगे तो और क्या करेंगे।
आतंक से किसान परेशान है, लाखों का नुकसान है किसानों को। और यहाँ पर कम से कम पंद्रह बीस पच्चीस किसान परेशान है। रात रात को पूरा उन लोगों को पहरा देना पड़ता है। दो तीन दिन हो गया है, कम से कम बीस पच्चीस हाथी लोग यहाँ पर आक्रमण किए हैं और किसान सबसे ज़्यादा परेशान है यहाँ पर।
हमें सात तारीख से शाम के छः बजे से गांव में अतिक्रमण के लिए पहुंचे हैं। हम ग्रामवासी फटाका लेकर और मसाल लेकर उसको खदेड़ने का प्रयास करे हैं और हमारा देख के बहुत दूर भाग भी गिरी से, लेकिन यहीं पर अपने नज़दीक में डेरे डारे हुए बैठे हैं। आठ तारीख के भी रात्रि छः बजे से हमारे गांव में आके कई किसानों के फसल रौंद डाली।
हाँ, यहाँ हमने ग्राम खड़मा में कम से कम लगभग तीस से चालीस एकड़ के क्षति हुआ है, फसल जो नुकसान हुआ है किसानों का, लगभग वही बीस पच्चीस किसान होंगे जिसका जो फसल नुकसान हुआ है। हम लोग शासन प्रशासन से यही चाहते हैं कि जो खेतों की जो क्षति हुआ है, फसल बर्बाद हुआ है, उसका उसका हाँ मुआवजा क्षतिपूर्ति शासन प्रशासन हम लोग मांग कर रहे हैं।
भरपाई।
और यहाँ लगभग यहाँ से लगा हुआ कम से कम एक दो एक डेढ़ किलोमीटर से अभी भी लगभग बीस पच्चीस हाथियाँ है जो उसका झुंड बनाए हुए हैं। और यहाँ हमारे गांव में आतंक फैला हुआ है। हम लोग शासन से यही चाह रहे हैं कि उसका।
सरगुजा जिले के मैनपाट क्षेत्र के ग्राम उडमकेला में झाड़ियों के बीच में एक नवजात बच्ची मिली। बताया जा रहा है कि नवजात के शरीर पर चींटियां चढ़ रही थी और बच्ची का पूरा शरीर बालू से सना हुआ था। ग्रामीणों ने इसकी सूचना चाइल्ड हेल्पलाइन को दी। सूचना पर मेडिकल की टीम मौके पर पहुंची और बच्ची को साफ कर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया। बच्ची की हालत सामान्य है। वहीं पुलिस बच्ची के परिजनों की तलाश में जुटी है।
आज सुबह मेरे गांव में एक सूचना मिली कि किसी बच्चे को खेत के बगल में झाड़ियों में फेंक दिया गया है और उसके बाद फिर जैसे ही बात गांव में फैली, हमारे कुछ साथियों के द्वारा चाइल्ड हेल्पलाइन को खबर की गई, आसपास के स्थानीय मेडिकल स्टाफ को खबर किया गया था और इसके बाद थोड़ी देर में चाइल्ड लाइन वाले आते हैं, स्थानीय मितानिनों के द्वारा उस बच्चे को साफ किया जाता है, उस, उस, उसे चींटियां काट रही थी, उन चींटियों को हटाया जाता है, उसके पूरे शरीर में बालू लग चुके थे, उन बालुओं को हटाया गया।
कहते हैं डूबते को तिनके का भी सहारा मिल जाए तो उसकी जान बच जाती है। ऐसा ही कुछ बालोद जिले के कलेक्टर जन्मेजय मोहबे बालोद फुटकर व्यापारियों की जरूरत के समय में सहारा बने। देखिए रिपोर्ट।
कहते हैं डूबते को तिनके का भी सहारा मिल जाता है तो उसकी जान बच जाती है। ऐसा ही कुछ बालोद जिले के कलेक्टर जन्मेजय मोहबे बालोद फुटकर व्यापारियों के लिए जरूरत के समय में सहारा बने। दरअसल कोरोना महामारी के कारण लगातार तीन माह तक लॉकडाउन लगा रहा, जिसके कारण सभी प्रकार का व्यवसाय प्रभावित रहा। तो वहीं बालोद जिले के फुटकर व्यापारियों के जीवन में भी आर्थिक संकट की स्थिति निर्मित हो गई थी।
परिवार का गुजारा करने में परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था, लेकिन कलेक्टर की पहल से जिले के एक दर्जन से अधिक फुटकर व्यापारी जो आर्थिक संकट से जूझ रहे थे, उन्हें लोन दिलाकर आर्थिक राहत दी है।
लॉकडाउन के दौरान हमारी स्थिति जो है काफ़ी दयनीय रूप में आ गई थी, जिससे परिजनों को पालन पोषण का भी थोड़ी कठिनाई आ गई थी। लेकिन बाद में जब प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी के निर्देशन पर ये योजना चलाई गई, पथ विक्रेता आत्मनिर्भर योजना, जो प्रचार प्रसार और जिलाधीश महोदय के आदेश अनुसार यहाँ पे हमको समाचार मिला, तो हम लोग ने तत्काल सिटी मैनेजर साहब से संपर्क किया। उन्होंने तत्काल हमारे इस फार्म को लिया और काफ़ी कोऑपरेट के साथ हमें इंडियन ओवरसीज बैंक के माध्यम से इस लोन को किया, जहाँ पे शाखा प्रबंधक द्वारा भी काफ़ी कोऑपरेट किया गया। आज हमारी स्थिति थोड़ा सुधार पे है, जिस तरह डूबते हुए को तिनके का सहारा है।
आपको बता दें कि प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के अंतर्गत जिले के एक दर्जन से अधिक पथ विक्रेताओं को दस हजार रुपए का ऋण मिला, जिसके चलते लॉकडाउन के कारण रुका हुआ व्यवसाय फिर से चालू हो गया और इसी कारण पथ विक्रेताओं में हर्ष है। आपको बता दें, अब तक बालोद व दल्ली राजहरा नगर पालिका क्षेत्र में दोनों शहरी निकायों से लगभग छियासी ऑनलाइन आवेदन स्वनिधि पोर्टल पर अपलोड किए जा चुके हैं, जिसमें से बारह लोग योजना से लाभान्वित हो चुके हैं।
लॉकडाउन के दौरान हमारी स्थिति एकदम गंभीर थी, हम परिवार नहीं चला सकते थे, थे। और सरकार की तरफ से, पालिका की तरफ से हमको दस हज़ार रुपये का लोन मिला है। लोन मिलने से हमारा व्यापार ठीक है, अभी हम ठीक हैं पहले से।
हमारे ज़िले में भी अपने गांव में रह के कुछ ना कुछ कार्य कर रहे हैं। मनरेगा से हमने दिलवाया है। इसी तरह शहरी क्षेत्र के जो श्रमिक हैं, खासकर स्ट्रीट वेंडर्स, <clears throat> राज्य शासन के निर्देश रहे हैं कि उनको किसी न किसी कार्य में जो जिस कार्य में कुशल हैं उसमें सुविधाएं दिया जाए। तो वर्तमान में हमने लगभग जो मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है पंद्रह सौ के आसपास हमारी नगर पालिका में चिन्हांकित किए हैं ऐसे लोग जिनको हम पीएम स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि के अंतर्गत मदद दिलवा सकते हैं। और बैंक्स को भी इसमें लेटर लिखा जा रहा है कि ऐसे केसेस आते हैं तो उनको शीघ्र ये राशि प्रदान की जाए। लगभग दस हज़ार रुपये की राशि है। और स्टेट गवर्नमेंट के ऐसे कई निर्देश आए हैं जिसमें ये उनके दक्षता उन्नयन का कार्यक्रम भी आगे चाल, चालू होना है और जिस कार्य को वो करना चाहते हैं और जिस कार्य में दक्ष होके वो बाहर श्रमिक अपना कार्य करते थे, उसके अनुकूल अगर यहाँ पे उन्हें रोजगार मिलता है तो उसके लिए कोशिश करें। इसके लिए।
बता दें, डूबते को तिनके का भी सहारा मिल जाता है तो उनकी जान बच जाती है। ऐसा ही कुछ बालोद जिले के कलेक्टर जन्मेजय मोहेबे बालोद फुटकर व्यापारियों के लिए जरूरत के समय में सहारा बने, जिन्होंने गरीबों की मदद की, जिसको लेकर हर ओर कलेक्टर की तारीफ की जा रही है। बालोद से के KNewsIndia के लिए शिव जायसवाल की रिपोर्ट।
एक और तो कोरोना काल में लोगों की आमदनी घटी, रोजगार कम हुए, तो दूसरी ओर सब्जियों की बढ़ी हुई कीमत ने और परेशान करके रख दिया है। कोरोना के चलते लोग आर्थिक तंगी से गुजर रहे हैं। वहीं पिछले एक हफ्ते के अंदर सभी सब्जियों के दामों में दोगुने तक का इजाफा हुआ है। देखिए पूरी जानकारी। कोरोना ने बिगाड़ा रसोड़े का बजट, आसमान छू रहे सब्जियों के दाम, सब्जी के दामों ने बिगाड़ा थाली का स्वाद, थाली से दाल के बाद सब्जी भी गायब, सब्जियों के दामों में भारी तेजी, चटनी खाना भी लोगों को नहीं हो रहा नसीब। एक महीने में हरी सब्जियों के दाम डबल।
जी आ रहे हैं। सब्जी महंगी है, पीछे से बहुत कम आ रहा है सब्जी। ये सब्जी आने की कम आने की वजह से ही महंगी हो रही है।
हाँ, तीन सौ तीन सौ रुपये धड़ी है यहाँ पर। कॉलोनी में नब्बे रुपए किलो है, सौ रुपए किलो या साठ रुपए किलो है।
पहले के पहले के माफिक बहुत रेट बढ़ चुका है और अब लेने में बहुत दिक्कत हो रही है। यहाँ पहले ज़्यादा माल जाता था, बहुत कम जा रहा है।
तो देखा आपने क्या हालत हो गई है इन दिनों। एक और तो कोरोना काल में लोगों की आमदनी घटी है, रोजगार कम हुए हैं, तो दूसरी ओर सब्जियों की बढ़ी हुई कीमत ने और परेशान करके रख दिया है। कोरोना के चलते लोग आर्थिक तंगी से गुजर रहे हैं। वहीं पिछले एक हफ्ते के अंदर सभी सब्जियों के दामों में दो गुना तक इजाफा हुआ है। यही वजह है कि बाजारों में जहां पैर रखने की जगह नहीं होती थी, वहां पर आज सन्नाटा पसरा हुआ है। लोगों ने सब्जियों की खरीदारी कम कर दी। पहले लॉकडाउन, फिर बारिश और बाढ़ के चलते देश भर में सब्जियों के दाम आसमान छूने लगे हैं। देश भर के सब्जी मंडियों में इस समय सब्जियों की कीमतों में बढ़ोतरी देखी जा रही है। इससे रसोड़े का बजट बिगड़ गया है। इस समय टमाटर अस्सी रुपए के पार पहुंच गए हैं। इतना ही नहीं, लगभग सभी हरी सब्जियों के भाव बढ़ गए हैं। टमाटर पचास से साठ रुपए किलो, आलू पैंतीस रुपए किलो, प्याज तीस रुपए किलो, कद्दू तीस रुपए किलो, बरबट्टी अस्सी रुपए किलो, तोरई अस्सी रुपए किलो, परवल अस्सी रुपए किलो, खीरा चालीस रुपए किलो, गाजर चालीस रुपए किलो, धनिया हरा सौ रुपए का, करेला साठ रुपए किलो, केला पचास रुपए किलो, लौकी चालीस रुपए किलो, भाटा चालीस रुपए किलो, भिंडी चालीस रुपए किलो, गवार फली अस्सी रुपए किलो, पत्ता गोभी पचास रुपए किलो। तो देखा आपने किस तरीके से सब्जियों के दाम लगातार बढ़ते जा रहे हैं। छत्तीसगढ़ के बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए KNEWS INDIA. नमस्कार।
आप देख रहे हैं KNEWS, खबरों का सारथी।
तारीख चार सितंबर दो हज़ार बीस, समय रात आठ बजे। बहस का मुद्दा डी एम सी एम ओ का कारनामा सामने आया।
पांच करोड़ तीन करोड़ रुपए दिए गए थे, उसका क्या बंदरबाट हुआ?
आपदा को घोटाले का अवसर बनाया।
ये आखिर चल क्या रहा है? क्या अधिकारी अपनी मनमानी कर रहे हैं, मनमानी पर उतर आए हैं?
परत दर परत खुली तो मची खलबली।
इस तरह की धांधली तो बर्दाश्त नहीं की जाएगी।
खबर का हुआ दमदार असर।
जो किया उसको सजा दो हुजूर। ये हुए को जब सजा देने लगोगे ना तो आगे करने से लोग डरेंगे।
सस्पेंड हो गए दो जिम्मेदार अफसर। तभी तो कहते हैं KNEWS मतलब निष्पक्ष खबर, सौ प्रतिशत असर।
हुकुमदेव नारायण यादव जी हैं। हुकुमदेव जी, क्या आप मानते हैं कि वो यादवी महाभारत शुरू हो गई है?
होगा, समय आने पर होगा,
नहीं, अभी शुरू नहीं हुई है। नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में क्या शुरू नहीं हो गई है?
प्रक्रिया शुरू हो रही है।
उसको जरूरत है, उसको सरकारी सुविधाएं नहीं मिल रही हैं, उसके आगे लिख दिया जा रहा है कि बीस एकड़ का मालिक है, तो भी पूरे Bihar का तो भी भगवान ही मालिक है।
हुकुमदेव नारायण यादव जिस गांव में जन्म लिया, स्वतंत्रता सेनानियों का गांव, मैंने मैंने लिखा Bihar सरकार को भी कि आप मेरे गांव में चल करके देखिए कि मेरे गांव में साठ प्रतिशत से अधिक परिवार है जिनके घर में शौचालय नहीं है। क्यों?
केबल ऑपरेटर्स जो पहुंचाते हैं आप तक हमारी हर बात, सजगता और समझदारी जिनकी है पहचान, जो हैं कोरोना योद्धा, जो हैं जिम्मेदार, इन कोरोना योद्धाओं को KNEWS का सलाम। आप हैं तो हम हैं, आपके बिना हम कुछ नहीं। देश भर के केबल ऑपरेटर्स कोरोना योद्धाओं का KNEWS की तरफ से हार्दिक अभिनंदन। कोरोना संकट काल में KNEWS इंडिया की देशवासियों से अपील है कि हम जाति धर्म को भूलकर कोरोना को हराने में एक साथ खड़े हों, जरूरतमंदों की मदद करें, कोरोना के खिलाफ जंग में हम अपना योगदान दें। हम सब मिलकर लड़ेंगे और मिलकर जीतेंगे।
मिलेगा हर समस्या का समाधान। विवाह में बाधा, जीवन में वास्तुशास्त्र का प्रभाव, शिक्षा में ग्रह नक्षत्रों का प्रभाव, कारोबार में आने वाली हर बाधा का, जिंदगी में ग्रह नक्षत्रों का प्रभाव, नौकरी में बाधा। देखिए हर समस्या का समाधान लाइव विद आचार्य लंकेश।
आप देख रहे हैं KNEWS, खबरों का सारथी।
नमस्कार, बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सृष्टि शुक्ला। खबरों से पहले नजर डालते हैं इस वक्त की सुर्खियों पर। लेटर बम के बाद कांग्रेस संगठन में बड़ा फेरबदल, गुलाम नबी आजाद समेत हटाए गए चार महासचिव। महामारी के बीच यू पी में कोरोना किट घोटाला, तय कीमत से पांच गुना ज्यादा दामों पर खरीदने के आरोप, दो अफसर सस्पेंड, एस I T जांच बिठाई गई। खत्म नहीं हो रही आजम खान की मुश्किलें, आजम खान के करीबियों पर दर्ज हुई चार्जशीट, फिलहाल सीतापुर जेल में बंद है आजम खान। गोंडा जिले में फर्जी शिक्षकों का मकड़जाल, दस्तावेज सत्यापन में अब तक हो चुकी है तिरपन की पहचान।
I P L से पहले सटोरियों पर पुलिस का शिकंजा। Kanpur में एस पी साउथ की टीम ने I P L में सट्टा लगाने वालों को दबोचा, गैंग के छह लोगों को किया गया गिरफ्तार। कोरोना ने बिगाड़ा रसोड़े का बजट, आसमान छू रहे हैं सब्जियों के दाम, सब्जी के दामों ने बिगाड़ा थाली का स्वाद।
आप देख रहे हैं के knews, खबरों का सारथी।
बड़ी खबर आपको बता देते हैं, इस वक्त की बड़ी खबर।